हम सीखेंगे दीवा का मतलब। दीवा का मतलब होता, पहले इसका मतलब होता था बहुत लोकप्रिय ओपेरा सिंगर्स, जो जो ओपेरा सिंगर्स होती थी, अंग्रेज़ी नाटकों में जो गाना गाती थी, ऐसे जब ये सिंगर्स बहुत फेमस होती थी उन्हें दीवा कहा जाता था। धीरे धीरे इसका मतलब बदल के हो गया कोई भी गायिका, कोई भी फीमेल, यंग फीमेल सिंगर जो स्टेज परफॉर्मेंसेस देती हों और बहुत पॉपुलर हों, उन्हें दीवा कहा जाने लगा। पर आजकल इसका मतलब बदल कर थोड़ा हो गया है, कोई भी लड़की जिसे ऐसा लगता है कि वो दूसरों से अलग है या सोचती है कि दुनिया उसके ही चारों तरफ घूमनी चाहिए, इस तरह का एटीट्यूड रखती हैं, उन्हें भी दीवा कह, कहा जाने लग गया है। तो चलिए एक इसका सेंटेंस देखते हैं। A girl who acts like the world revolves around her is often called humorously as diva. मतलब एक लड़की जो ऐसा व्यवहार करती है जैसे दुनिया उसके चारों तरफ घूमती है, उसे अक्सर मजाक में दीवा कहा जाने लग गया है। तो मुझे आशा है आपको दीवा समझ में आया होगा। धन्यवाद।